कांगड़ा जिला के Kaleshwar Mahadev क्षेत्र में ब्यास नदी में डूबने से दो युवकों की मौत हो गई है। युवक Jwalamukhi के साथ लगती panchayat सिहोरपाई के बताए जा रहे हैं। साथ ही दोनों चचेरे भाई हैं। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शवों को ब्यास नदी से निकालकर कब्जे में ले लिया है। शवों को post-mortem के लिए Dehra Hospital भेज दिया गया है और मामले की जांच शुरू कर दी गई है। दरअसल Jwalamukhi उपमंडल की सिहोरपाई panchayat के 21 वर्षीय अमित पुत्र चंदाराम और 18 वर्षीय रोहित पुत्र देसराज ने अन्य लड़कों के साथ पंचतीर्थी महाकालेश्वर जाने और नहाने का प्रोग्राम बनाया। रोहित और अमित बाइक पर निकले और अन्य तीन लड़के साइकिल पर Kaleshwar Mahadev के लिए निकले। साइकिल सवार युवक पहले पंचतीर्थी पहुंच गए। उन्होंने देखा कि रोहित और अमित अभी तक नहीं पहुंचे हैं। तीनों युवकों ने उन दोनों को ये पता करने के लिए फ़ोन किया कि वो कहाँ हैं, तो उन्होंने बताया कि वे इस जगह नहा रहे हैं और आप भी आ जाओ। फिर तीनों युवक भी वहां पहुंचे। तीनों लड़के उस स्थान पर पहुंचे तो वहां पर दोनों युवकों के कपड़े, मोबाइल आदि थे, पर युवक दिखाई नहीं दे रहे थे। उन्हें कुछ अनहोनी का अंदेशा हुआ। इसके बाद युवकों ने मामले की सूचना सिहोरपाई में युवकों के परिजनों को दी। साथ ही स्थानीय लोगों को भी जानकारी दी गई। इसके बाद मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों ने ब्यास नदी से युवकों के शवों को निकाला। पुलिस मामले की जांच कर रही है। himachal से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए ewn24 news के साथ।